कब है गनेश विसरजन नोट कर लें गनपती बपा की बिताईगा समय देखे महुरत मंत्र योग दस दिनों तक चलने पार एक गनेश उत्सव का सिमापन गनपती बपा के विसरजन के साथ होता है गनेश विसरजन भादरपद महा के शुकल पक्ष की चतुरदशी तिथी को करते हैं वस दिन अनन्द चतुरदशी होती है जिन लोगों की घरों पर दस दिनों के लिए बपा विराशती हैं वे गनेश विसरजन अनन्द चतुरदशी को करते हैं लोग गनपती बपा को खुशी-खुशी विदा करते हैं और अगले साल फिर आने को कहते हैं। माना जाता है कि गनपती अपने साथ भगतों की दुखों को लेकर जाते हैं और उनके जीवन को खुशाली से भर दीते हैं। इस बार गनेश विशर्जन के दिन भद्रा और 17 सितंबर दिन मंगलबार को है उस दिन ही अनंत चतुरदर्शी मनाई जाएगी। पंचां की अंसार अनंत चतुरदर्शी के दिन के लिए आवशक भादरपद शुक्ल चतुरदर्शी तिथी 16 सितंबर सुमबार को दोपहर 3 बचकर 10 मिनट से लेकर 17 अगस्त मंगलबार को दिन में 11 बचकर 44 मिनट तक मानने हैं। कर सकते हैं। उस दिन अनंत चतुरदर्शी पुजा का मुहरत सुबह 6 बचकर 7 मिनट से 11 बचकर 44 मिनट तक है। जिन लोगों की घरों पर 10 दिनों के रिए बचपा विराशती हैं वे गनेश विजरजन अनंत चतुरदर्शी को करते हैं। लोग गनपती बचपा को खुशी-खुशी विदा करते हैं और अगले साल फिर आने को कहते हैं। माना जाता है कि गनपती अपने साथ भक्तों के दुखों को लेकर जाते हैं और उनके जीवन को खुशाली से भर देते हैं। इस बार गनेश विजरजन के दिन भद्रा और पंचक भी हैं। तिरुपती के जोतिशा चारे डॉक्टर क्रेश्न कुमार भारगव से चानते हैं कि इस साल गनेश विजरजन कब है। गनपती बपा की विदाई का समय क्या है। गनेश विजरजन 2024 तारीक एस साल गनेश विजरजन 17 सितंबर दिन मंगलबार को है। उस दिन ही अनंत शतोदरशी मनाई जाएगी।